मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान विदिशा पहुंचे, जहां उन्होंने खान बाबा टीला स्थित अपने वेयरहाउस में टमाटर सहित अन्य फसलों की खेती को देखा। तो वहीं किसानों से जैविक खेती करने की अपील उन्होंने की। देखिए यह खास रिपोर्ट। CM शिवराज ने प्रदेश के किसानों से प्राकृतिक खेती करने की अपील करते हुए परंपरागत खेती के अलावा फल और फूल की खेती करने पर जोर देने की बात कही। सीएम ने कहा कि खेती के प्रति लोगों का रुझान बढ़े, इसलिए उन्होंने स्वयं खेती करना शुरू कर दिया है। गेहूं की शरबती किस्म को पेटेंट करने को लेकर भी उन्होंने अपनी राय रखी। इस मौके पर साधना सिंह चौहान, कलेक्टर उमाशंकर भार्गव, एसपी मोनिका शुक्ला, प्रशासनिक और पुलिस अधिकारी मौजूद रहे।
गेहूं अभी अपना अब एक्सपोर्ट हो रहा है,
हम्म।
विदेशों में डिमांड है गेहूं की, रेट बढ़ भी रहा है। लेकिन अपना जो सरबती गेहूं है, एमपी वीट, जिसको वास्तव में जो मध्य प्रदेश की पहचान है, वो विदिशा, रायसेन, सीहोर इस इलाके से ही मुख्य रूप से होता है अपना।
जी। हाँ तीन सौ छः सीहोर अशोकनगर।
वो तो फिर सोना है और उसी के नाम पे ये अलग अलग कंपनियां एमपी वीट, एमपी वीट।
वैसे उसका भी टेक का चल रहा था ना जैसे धान का चल रहा था अपना बासमती शरबती का। शरबती।
सरबती को भी जीआई टैग की कोशिश कर रहे हैं, बासमती को अपन ने की ही है, एक चिनौर चावल को भी जीआई टैग मिल गया।
जी जी। हम्म। हम्म।
खेती में मध्य प्रदेश अब परंपरागत फसलों में भी आगे है, लेकिन अब अपन परंपरागत फसलों से जो मैंने कहा खेती का विविधीकरण, गेहूं के साथ धान के साथ बाकी चीज़ें भी लगाएं। और तीसरी चीज़, अब प्राकृतिक खेती की तरफ ध्यान देना चाहिए। आज पूरी दुनिया में दो उद्देश्य से, नंबर एक, केमिकल और फर्टिलाइज़र नुकसान पहुंचाता है इंसान के स्वास्थ्य को, बुरी तरह से प्रभावित करता है।
इस दौरान CM शिवराज सिंह चौहान ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए शहर की विभिन्न समस्याओं को लेकर भी चर्चा करी। कलेक्टर को आवश्यक दिशा निर्देश भी उन्होंने दिए। Bureau report, MP news TV, Vidisha.
करोड़ों दर्शकों का मिल रहा साथ। एमपी की बात एमपी न्यूज के साथ।